दोस्तों Giri Tutorials के इस प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है और इस लेक्चर में मैं आपका एक्सरसाइज नंबर 1.4 कंप्लीट कराने जा रहा हूँ। ऑलरेडी मैंने 1.3 एक्सरसाइज पूरा का पूरा एक लेक्चर में आपको कंप्लीट करा दिया था और उसके पहले के भी एक्सरसाइज हमने बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट किए। और साथ में मैं इस लेक्चर के अंदर आपको बोर्ड में क्या-क्या क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, साथ में मैं बीच-बीच में आपको ये भी बताते जा रहा हूँ कि ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से करना है। वैसे ही आपका एक्सरसाइज नंबर 1.4 है जिसके अंदर से जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो फ्रीक्वेंटली बोर्ड हमेशा पूछता रहता है और आपके यूनिट टेस्ट में भी वो क्वेश्चन आ सकते हैं, उसके ऊपर भी हम डिस्कस करेंगे। बट उसके पहले एक ये अगर आपको ये पूरा का पूरा अगर लेसन पढ़ना है, मतलब ये एक्सरसाइज अगर आपको पढ़ना है तो आपको ये डिफरेंट जो लॉ दिखाई दे रहा है ये आपको अच्छे से याद होना चाहिए। अब बहुत सारे टीचर्स क्या करेंगे, आपको दे देंगे और बोलेंगे कि पूरा का पूरा लॉ याद करो, और मैं भी चाहता हूँ, मेरे को ही पता है कि इतना सारा लॉ आपसे याद नहीं होगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैं एक सिंपल सा ट्रिक दूंगा, अगर आप मेरे अकॉर्डिंग जाओगे तो बस आपको कितने लॉ याद रखने हैं, दो, ओनली टू लॉ। ये सुनने में बहुत मजाक लगता होगा बट मैं अभी आगे आने वाले क्वेश्चंस में आपको करके भी दिखाऊंगा। बस मैं हमेशा बोलता हूं कि दो लॉ याद रखो, बाकी के सब लॉ अपने आप आपको आ जाएंगे, अपने आप आपको समझ में आ जाएंगे। अब देखो यहाँ पे दो लॉ कौन सा याद रखना है आपको। एक पहला जो लॉ है वो कौन सा याद रखना है दोस्तों, आइडेंटिटी लॉ, और दूसरा आपको कौन सा लॉ याद रखना है, कॉम्प्लीमेंट लॉ। अब आपके मन में आ रहा होगा कि सर आइडेंटिटी लॉ होता क्या है। अब देखो मैं यहाँ पे स्क्रीन मैंने बंद कर दिया, अब मुझे भी लॉ याद होना चाहिए, तो आइडेंटिटी लॉ मैंने कैसे याद रखा है वो अभी मैं आपको बता रहा हूं। देखो यहाँ पे अगर आप ध्यान से इस क्वेश्चन को अगर बहुत अच्छे से देखोगे, देखो लॉ डिफरेंट जो लॉ है अगर आप उसे रट्टा करोगे तो नहीं चलेगा, अगर उसे आप समझ के लोगे तो बहुत मजा आ जाएगा। और मैं हमेशा लॉ को बोलता हूं कि आप समझ के लो और समझ के फिर आप क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत मजा आ जाएगा, और क्वेश्चन तो अभी सॉल्व भी कराऊंगा। अब देखो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा मैंने ऊपर एंड लिखा है और नीचे और लिखा है। अब याद आ रहा है आपको लॉजिक टेबल आपने याद रखा था, एंड, एंड में क्या होगा, true, both the values are true then answer is true. तो यहाँ पे आपको कैसे याद रखना है, अगर एंड है, अगर एंड है और ट्रू है then answer is first. देखो ये मेरा हिंट है। अगर क्वेश्चन के अंदर आइडेंटिटी लॉ कैसे याद रखना है, अगर क्वेश्चन के अंदर एंड है और ट्रू दिया है, एंड है और ट्रू दिया है, देन आंसर इज फर्स्ट, मतलब फर्स्ट वाला उसका आंसर होगा। ये समझो ये फर्स्ट है और ये सेकंड है, तो फर्स्ट वाला उसका आंसर होगा। वही अगर समझो और है, और है और फॉल्स दिया है, क्योंकि और के लिए हम क्या याद रखते हैं, both the values are false then answer is false. और है और फॉल्स है, देन इसका आंसर क्या आएगा दोस्तों, आंसर इसका क्या आएगा, इसका आंसर क्या आएगा, फर्स्ट। और अगर ऐसा नहीं है तो आंसर क्या आएगा, सेकंड। बस ऐसे याद रखना, अगर एंड है ट्रू है तो आंसर आएगा फर्स्ट, एंड है ट्रू नहीं है, फॉर एग्जाम्पल फॉल्स है, तो आंसर आएगा सेकंड। वही अगर और है फॉल्स है, क्योंकि और में हम कैसे याद रखते हैं both the values are false, तो और है फॉल्स है, देन आंसर क्या आएगा फर्स्ट। अब देखो यहाँ पे अपने आप आपको लॉ याद हो जाएगा, इसको प्लीज ध्यान से अच्छे से पीछे कर लेना, फिर से वीडियो को एक बार और सुन लेना, बहुत अच्छा ट्रिक मैंने आपको बताया और आपके दिमाग में बैठ जाएगा। अब देखो यहाँ पे एंड है, ट्रू है, तो आंसर क्या आएगा फर्स्ट, तो इसका आंसर क्या है पी हो गया। यहाँ पे एंड है, ट्रू नहीं है, तो आंसर कौन सा आएगा सेकंड वाला, तो सेकंड वाला मतलब इसका आंसर क्या है, सेकंड नंबर पे क्या लिखा है एफ। वैसे और का और है फॉल्स है तो आंसर आएगा फर्स्ट, तो इसका आंसर हम पी लिख सकते हैं। और है और यहाँ पे फॉल्स नहीं है तो आंसर आएगा सेकंड। अब अगर जाके आप अपने आइडेंटिटी लॉ में देख लोगे तो आइडेंटिटी लॉ में मैंने ये भी देखो आपको सॉल्व कराया, देखो एंड है ट्रू है तो आंसर फर्स्ट, एंड है फॉल्स है तो आंसर जो है सेकंड वाला। देन ये देखो ये वाला भी कंप्लीट करा दिया, ये वाला भी कंप्लीट करा दिया, एक लॉ मैंने आपका कंप्लीट करा दिया। अब दूसरे लॉ पे हम आते हैं, कॉम्प्लीमेंट लॉ। अब सेकेंड लॉ जो मैं आपको कराने जा रहा हूं, कॉम्प्लीमेंट लॉ। कॉम्प्लीमेंट लॉ को दोस्तों कैसे अपने दिमाग में आप बिठा के रखोगे, अब आपको आएगा मजा। देखो इसमें दो ही चीज याद रखना है, एक ये और एक ये, ये दोनों चीज आपके दिमाग में आपको बहुत अच्छे तरीके से बिठा लेना है। अब देखो यहाँ पे पीपी है ना, कभी-कभी क्यू क्यू भी आ सकता है, मतलब ये दोनों इनडायरेक्टली इस लॉ का मतलब क्या है कि ये दोनों सेम होने चाहिए, ये दोनों क्या होने चाहिए दोस्तों सेम। अगर ये दोनों सेम है और बीच में एंड निगेशन है या तो बीच में और निगेशन। अब यहाँ पे एक एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूँ, देखो आपके पास अगर बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि आपके पास समझो रिश्ता है, अब आपके पास ये नहीं तो ये, मतलब एंड, ये दो है, दो ऑप्शन है, ये नहीं तो ये, कंपलसरी घर वालों ने बोला कि दो ऑप्शन है, ये लो नहीं तो ये लो, तो आप बहुत टेंशन में आ जाओगे कि यार और ऑप्शन देना चाहिए। वही अगर आपके सामने ऐसा दिया हो, ये नहीं और ये नहीं और ये नहीं और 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 अगर आते जाए तो आप खुश हो जाओगे, चलो यार बहुत सारे मेरे पास ऑप्शंस हैं। पर अगर समझो एंड आ गया, ये नहीं तो ये, मतलब एंड मतलब क्या होता है कि दो में से कोई एक सिलेक्ट करना ही पड़ेगा, और मतलब कुछ भी ले सकते हो, बहुत सारा ऑप्शन है। तो और अगर रिश्ते वाइज देखें तो और हमारे लाइफ के लिए अच्छा है, मतलब हमारे अकॉर्डिंग अच्छा है, तो अगर और हमारे लिए अच्छा है तो इसका आंसर क्या आएगा ट्रू, और एंड जो है हमारे लिए बुरा है तो उसका आंसर क्या आएगा फॉल्स। और ये बहुत अच्छा ट्रिक मैंने आपको यहाँ पे, ये लॉ मैंने बहुत अच्छे तरीके से आपको याद करा दिया। अब यहाँ पे मैंने आपको लॉ याद करा दिया, दोनों लॉ। अब यहाँ पे आपको देखो ये लॉ भी आपको याद हो गया, देखो कॉम्प्लीमेंट लॉ, देखो यहाँ पे एंड दिखाई दे रहा होगा, एंड में देखो फॉल्स है, एंड दो ही ऑप्शन मिलता है, और में बहुत सारे ऑप्शन है, ट्रू है। अब दोस्तों यहाँ पे और मैं आपको कौन कौन से लॉ याद करा दूं, देखो सबसे पहला कॉम्यूटेटिव लॉ ऑलरेडी आपने छोटे क्लास में पढ़ा था। अब देखो यही दो लॉ आपको याद रखना है, आइडेंटिटी और कॉम्प्लीमेंट ही हर जगह चलने वाला है, पर कुछ ऐसे लॉ हैं जो आपको लॉ नहीं याद रखना है, दिमाग में बस बिठा के रखना है। कॉम्यूटेटिव लॉ ऑलरेडी हमने इलेवेंथ में पढ़ा है, कहीं पे भी अगर ऐसा लिखा है दोस्तों तो अपन इसको इसका प्लेस चेंज कर सकते हैं। और अगर मैंने देखो क्यू का प्लेस पहले लाया, पी का प्लेस दूसरे नंबर पे रखा, तो इससे मैं क्या बोलूंगा, कॉम्यूटेटिव लॉ। तो कॉम्यूटेटिव लॉ तो बस आपको याद रखना है place, place change commutative law, place change commutative law. Associative law मतलब ब्रैकेट, कभी भी अगर मैंने ब्रैकेट लिया, ये याद भी मत करो, कभी भी अगर मैंने ब्रैकेट लिया अपने बुक में लिख लो, ब्रैकेट कहीं पे भी लिया बोल देना एसोसिएटिव लॉ। नेक्स्ट है दोस्तों आपका डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ मैं कभी भी अगर कॉमन लूंगा या अंदर मल्टीप्लाई करूंगा तो समझ जाना डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। और दोस्तों इसके बाद देखो अब डायरेक्ट फटाफट अपने दिमाग में बिठा दे जाओ, मैंने आपको यहाँ पे अब हिंट दे दिया है कि अगर समझो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ मतलब क्या होगा, अगर आप कॉमन ले रहे हो या ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई कर रहे हो तो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। ये कब लेंगे, जब हम ब्रैकेट कंसिडर करते हैं तो। ये कब लॉ लेते हैं, जब हम प्लेस चेंज करते हैं तो। आपको ये सब लॉ याद ही नहीं करना है। डी मॉर्गन्स लॉ जो हमने पीछे पढ़ा है, हमने पढ़ा है ना, निगेशन हम लेते थे पी एंड क्यू को, पी एंड क्यू का जब निगेशन हमें पता है और निगेशन ऑफ पी और क्यू, जब भी negation of P and Q लोगे, जब भी निगेशन ऑफ पी और क्यू लोगे तो हमेशा डी मॉर्गन्स लॉ, और वैसे इस लॉ का ज्यादा यूज नहीं होगा। देन इसके बाद दोस्तों एब्जॉर्ब, यहाँ पे देखो एब्जॉर्प्शन लॉ है, ये सब यूज ही नहीं होगा। ये हाँ, ये कंडीशनल और बाय कंडीशनल आपको अच्छे से दिमाग में बिठा लेना है, ये एक जगह पे यूज होने वाला है। अभी तक हमने पीछे क्या पढ़ा था दोस्तों आपको पता होगा, पीछे देखो मैं हमेशा ऐसा नहीं कि मैं यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ तो पीछे वाली चीजों को रिकॉल नहीं कराऊंगा। पीछे हमने पढ़ा था negation of P implies Q, इसका आंसर आप सभी को याद होगा ये वाला। वही अगर समझो निगेशन नहीं है तो उसका आंसर क्या आएगा, तो जस्ट इसी के अंदर निगेशन मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। तो आपको दो बार याद नहीं करने की जरूरत है। इसी में निगेशन देखो मल्टीप्लाई कर रहा हूं मैं, ये देखो इसी के अंदर अगर निगेशन मल्टीप्लाई कर दोगे तो बिना निगेशन का आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे निगेशन पी आया और यहाँ पे ये एंड का क्या हो जाएगा और, और निगेशन निगेशन कैंसिल, तो यहाँ पे क्यू। तो ये निगेशन का इसका आंसर है। पर अगर बिना निगेशन के साथ रहा दोस्तों तो इसका आंसर क्या आएगा, निगेशन पी और क्यू। ये याद रखना, ये बिना निगेशन के साथ इसका आंसर है और ये आंसर किसके साथ है, निगेशन के साथ। तो इसमें से कोई भी अगर आप याद रखते हो, अगर सपोज ये याद रख रहे हो तो इसमें निगेशन मल्टीप्लाई कर दो अपने आप ये आ जाएगा। तो ये अगर आप याद रखें तो अपने आप इसका निगेशन आप ये निकाल सकते हो। तो दोनों में से मैंने आपको पीछे ये याद कराया है, आप डायरेक्ट ये भी याद कर सकते हो। तो पर याद रखना जहां पे पी इंप्लाइज क्यू आया ये लिखना है। वही अगर समझो कहीं पे अगर बाय कंडीशनल है, बाय कंडीशनल भी आपका बहुत सेम है। बाय कंडीशनल में देखो बाय कंडीशनल है, हमने पीछे ही पढ़ा है कि बाय कंडीशनल में ऐसा कुछ आता है। अब यहाँ पे अगर मैंने निगेशन ऑफ बाय कंडीशनल पढ़ाया था आपको पीछे, याद है कि ये मैं जानबूझ के पीछे वाली चीजें लिख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ पे आपने क्या लिखा था, ऐसा कुछ लिखा था, बीच में और लिया था और यहाँ पे ये सेम लिखा था, बस इसका पोजीशन आपने चेंज कर दिया था। तो ये आपको पता होगा, पीछे अगर आपने मेरा लेक्चर देखा होगा, ये चीज़ें मैंने पीछे आपको पढ़ाया था। बट यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे भी सेम इसी का मतलब क्या होता है, एक बार हम यहाँ पे पी इम्प्लाइज क्यू लेंगे और एक बार हम यहाँ पे पी इम्प्लाइज क्यू लेंगे। अगर यहाँ पे और है तो अगर बिना निगेशन है तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, एंड आएगा। और यहाँ पे ये वाला वैल्यू एक बार यहाँ पुट कर दो, ये वाला वैल्यू एक बार यहाँ पे पुट कर दो। तो आप ये वाला जो याद है वो आपके दिमाग में याद रखना है, वो निगेशन वाला है जो हमने पहले पढ़ा है, ये बिना निगेशन का इसका पार्ट है। और इसकी जगह पे बस ये वैल्यू रख दो, इसकी जगह पे ये, तो दोनों में से कोई भी आप याद रख सकते हो, देन निगेशन के अकॉर्डिंग उसका आंसर निकाल सकते हो। वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। अब देखो यहाँ पे ये चीजें मैंने आपको अच्छे से याद करा दी। ये देखो ये फर्स्ट पार्ट है, निगेशन वाला पार्ट है। अब देखो ध्यान से, सबसे पहले मैं आप बता दूं कि ये बोर्ड एग्जाम के लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी आपके सिलेबस में दिया है तो आपको सॉल्व करना चाहिए। अब देखो यहाँ पे मैं सबसे पहले क्वेश्चन नंबर सेकंड ले रहा हूँ। ये देखो क्वेश्चन नंबर सेकंड। अब हमें क्या बोला है, using rule of negation write the negation of the following. मतलब अपने को क्या करना है, निगेशन लेना है इसका, मतलब ये जो क्वेश्चन दिया है इस क्वेश्चन का निगेशन लेना है, तो आगे मैंने निगेशन ले लिया। अब मैं इसको सॉल्व करने की कोशिश करूंगा तो इसका आंसर क्या आएगा, निगेशन पी। और आपको पता है कि जब भी अगर निगेशन अंदर मल्टीप्लाई होता है तो एंड का क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे क्या हो जाएगा और, और फिर ये निगेशन निगेशन क्या हो जाएगा कैंसिल, तो डायरेक्ट यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा क्यू। और यहाँ पे जब भी हम एंड और और में अगर निगेशन मल्टीप्लाई करते हैं तो एक ही लॉ लिखने का, डिमॉर्गन्स लॉ। कौन सा लॉ, डिमॉर्गन्स लॉ। यहाँ पे प्लीज कोई ये नहीं सोचेगा डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ है, डिमॉर्गन्स लॉ। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन ये है क्वेश्चन नंबर थर्ड। अब देखो मैं यहाँ पे निगेशन निकाल रहा हूँ। अब देखो यहाँ पे बस आप अंदर मल्टीप्लाई करो, देखो यहाँ पे मल्टीप्लाई हुआ, ये पी हुआ, ये देखो यहाँ पे ये और है, और का क्या हो जाएगा एंड, और बाद में निगेशन निगेशन कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे क्यू। फिर से यहाँ पे आपका कौन सा लॉ हो गया, डिमॉर्गन्स लॉ हो गया। देन अगर समझो आप ये वाला क्वेश्चन ले रहे हो, अब देखो यहाँ पे मैं ये वाला क्वेश्चन ले रहा हूँ, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ पी और निगेशन क्यू और एंड आर. अब सुनो यहाँ पे अगर मैं निगेशन ले रहा हूँ तो ये निगेशन बस इसी का हो रहा है, इसलिए मुझे यहाँ पे ये वाला ब्रैकेट लेना होगा तो पूरे का निगेशन होगा। तो देखो मैंने यहाँ पे ये क्वेश्चन लिखा, यहाँ पे ये लिखा। अब देखो मैं इसे सॉल्व कर रहा हूँ। सॉल्व करते टाइम आपको पता होना चाहिए कि ये निगेशन एक बार ये पूरे को मल्टीप्लाई होगा, समझ जाना ये पूरा का पूरा एक ही टर्म है दोस्तों, तो ये निगेशन एक बार इसको मल्टीप्लाई होगा। और जिसको ये टॉपिक में ज़्यादा कंफ्यूजन हो रहा है, वैसे ये टॉपिक इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट टॉपिक आगे आने वाला है, पर आपके सिलेबस में है तो मेरे को बताना पड़ेगा। ये एंड का क्या हो जाएगा दोस्तों और, और ये देखो ये निगेशन अंदर मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा निगेशन आर. तो जस्ट मैंने निगेशन एक बार इसको दिया, एंड को मैंने और कर दिया, फिर निगेशन मैंने इसको दिया, और डिमॉर्गन्स लॉ आपको पता है। देन फाइनली अगर मैं इसे सॉल्व करने जाऊं तो देखो अब ये निगेशन अंदर मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा निगेशन पी एंड, ये देखो और है, और का क्या हो जाएगा एंड, निगेशन निगेशन दोस्तों कैंसिल हो गया, यहाँ पे क्या हो जाएगा क्यू।
और इसके बाद यहाँ पे क्या है दोस्तों, ये देखो यहाँ पे क्या है, ये ऐसे ही रहेगा और ये निगेशन आर ऐसे ही रहेगा, क्योंकि अब निगेशन बस इतने को है तो इतने पे मैंने अप्लाई कर दिया, तो यहाँ पे मेरा ये भी आंसर आ गया। अब चलते हैं आगे दोस्तों। अब देखो इसमें से आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, और मैं बार बार बोल रहा हूँ कि ये सब क्वेश्चन इतने इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम के लिए, बट आप अगर सॉल्व कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है। अब देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन है, मैं जानबूझ के ये क्वेश्चन ले रहा हूँ, निगेशन ऑफ पी क्यू और पी निगेशन क्यू। अब ये पूरे का अपने को क्या लेना होगा, निगेशन। निगेशन देखो सिंबल दे दिया आगे। अब यहाँ पे निगेशन लेते टाइम आपको पता होना चाहिए कि ये देखो निगेशन निगेशन कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे ये ऐसा आ जाएगा, ये चेंज हो जाएगा, एंड हो जाएगा, और ये निगेशन एक बार इसको मल्टीप्लाई हुआ तो एक बार इसको मल्टीप्लाई हुआ, तो यहाँ पे निगेशन पी ऐसे ही रहेगा। जब वो ब्रैकेट के अंदर जाएगा तो ब्रैकेट के अंदर की वैल्यू चेंज होगी। तो दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये पी ऐसे, देन ये, अब देखो निगेशन अंदर मल्टीप्लाई करो, निगेशन अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, निगेशन पी, ये देखो अभी ये चेंज हो जाएगा, ये एंड हो जाएगा, और देखो निगेशन निगेशन कैंसिल, तो डायरेक्ट यहाँ पे क्यू। तो फाइनली हमारा ये भी आंसर आ चुका। अब यहाँ पे फर्स्ट वाला जो पार्ट बचा है वो बता देता हूँ, बाकी का तो अब लगभग मैंने सब बता दिया, एक दो बाकी है आप सॉल्व कर लोगे। ये वाला पार्ट है, अगर मैं इसका निगेशन निकालने जाता हूँ, अगर मैं इसका निगेशन निकालने जा रहा हूँ तो मुझे निगेशन वाला फॉर्मूला पी इंप्लाइज क्यू का पता है। पी इंप्लाइज क्यू का मुझे निगेशन वाला फॉर्मूला पता है। कल ही सर ने, कल आप, कल वाले लेक्चर्स में हमने सुना था, मतलब इसके पहले वाले लेक्चर्स में, और अभी थोड़ी देर पहले आपने बताया भी, ये इसका निगेशन का सर फॉर्मूला है। क्या बात है, अगर ये इसका निगेशन का फॉर्मूला है तो आपको यही रूल इसके ऊपर अप्लाई करना है। मतलब ये पहला वाला अपना क्या हो जाएगा पी, और दूसरा वाला दोस्तों अपना क्या हो जाएगा क्यू। तो जब हम आंसर लिखेंगे तो आंसर लिखते टाइम पहले हम क्या लिखते हैं, पी लिखते हैं। पी मतलब यहाँ पे क्या है, निगेशन क्यू। देन हम क्या लिखते हैं दोस्तों, एंड लिखते हैं, यहाँ पे मैंने एंड लिखा। फिर हम क्या लिखते हैं दोस्तों, निगेशन लिखते हैं, यहाँ पे हमने निगेशन लिखा। एंड देन दोस्तों हम क्यू लिखते हैं, क्यू यहाँ पे हमारा क्या है दोस्तों, पी है। तो फाइनली ये इसका आंसर आया। तो इस तरह से पढ़ते टाइम कुछ चीजों को इस तरह से पढ़ा जाता है कि जो इंपॉर्टेंट पार्ट है कि नहीं है हमें पता होना चाहिए। बोर्ड एग्जाम के एक दिन पहले आप इस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो आपका टाइम वेस्ट है, बट स्टार्टिंग स्टेज पे आपको नॉलेज होना चाहिए सभी टाइप के क्वेश्चन का, जस्ट प्रैक्टिस करोगे पर एक दो क्वेश्चन तो सॉल्व करके जाना चाहिए। अब चलते हैं आगे दोस्तों। अब देखो ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन के बारे में भी हमने थोड़ी देर पहले चर्चा कर ली है। Rewrite the following statement without using if then. बिना इफ देन के यूज किए ये स्टेटमेंट को आपको लिखना है। तो यहाँ पे आपको कंडीशनल और बाय कंडीशनल जो आपने लॉ पढ़ा था, जिसमें कंडीशनल लॉ आपने पढ़ा था पीछे ऐसा कुछ पढ़ा था, बिना निगेशन के इसका आंसर क्या आएगा? निगेशन के आपको आंसर पता है, पर बिना निगेशन के इसका आंसर क्या है? निगेशन पी और क्यू। वही अगर निगेशन का इसका आंसर चेक करना है, निगेशन वाला आंसर ये है। तो ये बिना निगेशन का आंसर है, ये आपको याद होना चाहिए। दोनों में से कोई एक याद होगा, दूसरे को, दूसरे का निगेशन निकाल के आंसर निकाल सकते हो। जैसे अगर आपको ये याद है, इसी का जस्ट निगेशन निकालो, ये देखो इसी का मैं निगेशन निकाल रहा हूँ, तो ये निगेशन निगेशन कैंसिल हो गया, पी इसका क्या हो गया एंड, और ये निगेशन क्यू। मस्त, ये वाला आंसर अपने आप याद हो गया। ये देखो, ये देखो ये वाला आंसर चेक कर लो, सेम आंसर है। तो मैंने बोला कोई भी अगर एक याद रख रहे हो तो दूसरा अपने आप हो जाएगा, पर अगर आप दोनों अच्छे से कर लोगे तो बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पे ये वाला ही पार्ट आपका हो गया। अब देखो ये आंसर में इफ देन है, बट यही इसका आंसर है और इसके अंदर इफ देन नहीं है, तो आपका स्टेटमेंट इस फॉर्म में दिया है, आपको इस फॉर्म में बस कन्वर्ट करना है। अब यहाँ पे देखो मैंने पहला वाला क्वेश्चन लिया है, सपोज पहला वाला, यहाँ पे लेट पी का वैल्यू क्या आएगा दोस्तों, आपको कल भी मैंने बताया था इफ के बाद जो रहेगा, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, इतना फोकस नहीं करने की जरूरत है इस क्वेश्चन पे। A man, a man is a जज, ए मैन इज ए जज आपने लिख दिया। देन इसके बाद यहाँ पे आप क्यू लिखोगे, क्यू लिखते टाइम क्या लिखोगे दोस्तों, देन के बाद की चीजें, ही इज ऑनेस्ट, तो यहाँ पे क्या लिखोगे दोस्तों, ही इज ऑनेस्ट, ये भी आपने लिख दिया। अब ये होने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इसका सिंबॉलिक फॉर्म लिखना है। सिंबॉलिक फॉर्म आपको पता है, जैसे हम लिखते हैं ये इसका सिंबॉलिक फॉर्म है, बट मुझे क्या करना है, इसका इफ देन फॉर्म में नहीं लिखना है। तो मतलब मुझे क्या करना है, लॉ का यूज करना है कि इसका मतलब क्या होता है। इसका मतलब तो आपको पता है, निगेशन पी और क्यू। वही अगर निगेशन में बोलते हैं लिखने के लिए तो फिर अपने को निगेशन रूल मतलब उस वाले फॉर्म में लिखना पड़ता है जैसा हमने कल लिखा है। अब बस अपने स्टेटमेंट को इस वाले फॉर्म में कन्वर्ट कर दो। अब बहुत ईजी है इस फॉर्म में कन्वर्ट करना, आंसर लिखो। अब देखो यहाँ पे ना तो इफ देन वाला सिंबल है, इफ देन यूज नहीं करेंगे, बस जो आपका पी वाला स्टेटमेंट है ना दोस्तों उसके अंदर नॉट ले लो। मतलब क्या लिखोगे, a man is not a जज। क्या लिखोगे, a man is not a जज। क्या बात है। अब इसके बाद यहां पे क्या है दोस्तों, और यहां पे और लिख दो, और बाद में क्यू वाला सेम टू सेम कॉपी करना है। तो क्या लिखोगे, ही इज, ही इज ऑनेस्ट, हो गया। अब देखो यही सेम स्टेटमेंट हमने विदाउट इफ देन यूज किया, मैंने कन्वर्ट कर लिया, तो बस हमें ये याद होना चाहिए। वैसे ही आप सेम ये वाले को करोगे, देखो पहले वाले में बस आप क्या करोगे, नॉट लेकर आओगे, two is not a rational number, और बाद में root two is a irrational number, same लिखोगे। यहाँ पे भी देखो ये वाला सेम है, तो यहाँ पे पहला वाला स्टेटमेंट है तो इसको नॉट इक्वल टू करके लिख दो यहाँ पे, और इसके बाद क्या लिखोगे, और f x is divisible by x minus two हो गया। तो ये तीनों क्वेश्चन मस्त तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। इसलिए अगर आप Giri Tutorials के प्लेटफॉर्म के साथ जुड़े रहोगे तो आपको एक चीज तो पता चल जाएगा कि मुझे पढ़ना क्या है, क्योंकि यार देखो 12 से 13 घंटे का टाइम रहेगा एक एग्जाम दे के आने के बाद, क्योंकि उसमें हमें सोना होना भी है।
फिर इतनी सारे चीजों को अगर मैं कैसे रिकॉल करके अपने दिमाग में कैसे रखूंगा, अगर मैं हर एक सम का प्रैक्टिस करते जाऊंगा तो कैसे होगा सर? तो हमें एक तरीका पता होना चाहिए कि कैसे फटाफट प्रैक्टिस करना है वैसे तो, और कौन से टॉपिक में कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चलो कमेंट करके बताओ एक्सरसाइज नंबर 1.2 में क्या इंपॉर्टेंट है और एक्सरसाइज नंबर 1.3 में। अगर आप मेरे लेक्चर को स्टार्टिंग से बहुत अच्छे से देख रहे हो तो आपको एक चीज तो स्टार्टिंग से ही पता चलना स्टार्ट हो जाएगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। भाई यही क्वेश्चन है आज के सेशन का, इसमें से ही बोर्ड एग्जाम हमेशा क्वेश्चन पूछ रहा है। तो आईएमपी क्वेश्चंस यहाँ से जो चार प्रूफ है, ये चारों प्रूफ आपको बहुत अच्छे से कर लेना चाहिए, एक भी प्रूफ आपको स्किप नहीं करना चाहिए। और प्रूफ वाले क्वेश्चंस लोगों को हार्ड इसलिए लगते हैं क्योंकि उनको लॉ याद नहीं होता। और मैंने थोड़ी देर पहले आपको दो लॉ और बहुत सारे लॉ कैसे याद रखना है सब बता दिया और बोला कि बस दो ही लॉ आपको दिमाग में रखना है, आपको कितना ही प्रूफ करना है। और मैं अभी दो ही लॉ से प्रूफ करके दिखाऊंगा। दो लॉ जो मैंने याद किया ना, बस आइडेंटिटी लॉ और कॉम्प्लीमेंट लॉ, एक बार रिवाइज कर लो पीछे जाके, देखो आप फटाफट प्रूफ करते हैं। हाँ, ये क्वेश्चन हम लास्ट में लेते हैं, पहले मैं सेकंड क्वेश्चन से स्टार्ट करता हूं, वो क्वेश्चन भी मैं कराऊंगा, पहले सेकंड से स्टार्ट करते हैं। अब देखो यहाँ पे मैं यहाँ पे क्या करूंगा, सबसे पहले एलएचएस ले लूंगा। अब देखो यहाँ पे एलएचएस मेरा क्या है, पी और क्यू एंड पी और निगेशन क्यू। बहुत मजा आता है मुझे इस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करने में। अब देखो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, अगर बहुत अच्छे से देखोगे ना दोस्तों तो यहाँ पे देखो सबसे पहला स्टेप इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करते टाइम कॉमन निकालने की कोशिश करना, हमेशा कॉमन निकालने की कोशिश करना। तो देखो पी और पी और मिल गया, अगर यहां से नहीं मिला तो लास्ट का देखने का, और क्यू और निगेशन क्यू, ये नहीं है क्योंकि वहां पे निगेशन आ गया, तो जो कॉमन है पहले उसको लिख दो। अब देखो भाई मैंने यहां से कॉमन निकाल दिया, अब ये कॉमन निकाल दिया तो यहां से क्या बचा दोस्तों, क्यू बचा, ये बीच का एंड बचा, और यहां से ये भी कॉमन हो गया तो यहाँ पे निगेशन और क्यू बचा। और आपको मैंने बताया कि कॉमन जब निकालते हैं तो कोई लॉ याद करने की जरूरत नहीं, इतने बड़े बड़े लॉ हैं, आपको कॉमन मतलब आपको याद है कौन सा लॉ है दोस्तों, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। अब आपको मैंने इतना लिखा तो आप समझ गए कौन सा लॉ है ये, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। अब देखो ये इसलिए तो मैं बोल रहा हूँ कि आपको लॉ याद ही नहीं करना है, कॉमन लिया डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। बहुत सारे टीचर्स आपको बोलेंगे ये लॉ याद करना है, ये पूरा का पूरा लॉ याद करना है, भाई नहीं करना है। अब देखो यहाँ पे नेक्स्ट, अब देखो मैं क्या कर रहा हूं, मैंने थोड़ी देर पहले बोला था कि कहीं पे अगर आपको ऐसा आया एंड या और निगेशन आया और ये दोनों वैल्यू सेम है, जैसे वहां पीपी है दोनों सेम है, तुरंत आंख बंद करके कॉम्प्लीमेंट लॉ अप्लाई कर देना। कौन सा लॉ अप्लाई कर देना, कॉम्प्लीमेंट लॉ। कौन सा लॉ, कॉम्प्लीमेंट लॉ। अब यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट लॉ आएगा आपको पता है, और दोस्तों ये पी है, ये ऐसे ही है, और ये पूरे का कॉम्प्लीमेंट लॉ इसके ऊपर डिपेंड करता है, इसके ऊपर ये जो दिख रहा है ना, ये आपको मैंने बोला था लाइफ में एंड सही है क्या, एंड जो है वो बहुत खतरनाक है, ये नहीं तो ये, और मतलब क्या, और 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 अच्छा है, तो ये क्या खतरनाक है, मतलब इसका आंसर क्या आएगा, फॉल्स। और कौन सा लॉ है दोस्तों, कॉम्प्लीमेंट लॉ।
प्लीज इसको पूरे फुल फॉर्म में लिखना अच्छे से। अब यहाँ पे देखो, जब भी ट्रू फॉल्स आ गया किसी के साथ, तुरंत समझ जाना आइडेंटिटी लॉ है। आइडेंटिटी लॉ में अपना लॉजिक वही है दोस्तों, और है, क्या है दोस्तों, और, और है तो हम किसको याद करेंगे, फॉल्स को। अगर फॉल्स है आंसर फर्स्ट वाला, और है फॉल्स है आंसर फर्स्ट वाला। तो यहाँ पे लॉ कौन सा आएगा, आइडेंटिटी लॉ। अब यहाँ पे देखो, अगर आप देखोगे विच इज इक्वल टू क्या हो गया दोस्तों, आर एच एस। कितना मस्त तरीके से मैंने प्रूफ करा दिया। तो इस तरह से अगर आप करोगे तो आपके बोर्ड एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप इजीली हैंडल कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब दोस्तों दिखने में तो ये क्वेश्चन बहुत खतरनाक दिख रहा है, बहुत बड़ा दिख रहा है, पर देखो हम सॉल्व करेंगे तो बहुत मजा आ जाएगा। अब देखो यहाँ पे मैं एल एच एस पहले लिख दूं, P Q negation P and Q, P negation Q. अब देखो यहाँ पे एक बार देख लूं, पी एंड क्यू और निगेशन पी, तो हाँ। अब इस टाइप के अगर क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है तो आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले दो का ग्रुप बनाओ। अगर ये दो के ग्रुप में अगर आप देखोगे ये और ये भाई कॉमन नहीं है, क्योंकि यहाँ निगेशन पी है और यहाँ पे पी है, पी एन है, तो ये दोनों कॉमन नहीं है दोस्तों। अब अगर पीछे वाला तुरंत चेक करो, ये और ये में ये कॉमन है, ये और ये देखो ये दोनों कॉमन मिल गए। अब ये दोनों अगर आपको कॉमन मिल, यहाँ पे ये और ये भी कॉमन है, पर आप ट्राई करना कि बाजू बाजू वाले रहे तो अच्छा है। अब ये कॉमन मिल गया तो देखो इस क्वेश्चन को मैं कैसे लिख रहा हूँ। अब यहाँ पे बचा क्या, पी बचा है, यहाँ पे क्या बचा, और बचा है, यहाँ पे क्या बचा दोस्तों, निगेशन बचा है, पी बचा है, और जो कॉमन है उसको बाहर लिख दो, लिख दिया हमने। अब फाइनली जो आगे का पार्ट है उसको वैसे ही लिख दो, हाँ ये ऐसे ही आपने लिख दिया। अब ये लिखने के बाद आपने क्या किया दोस्तों, कॉमन लिया। कॉमन लिया मतलब कौन सा लॉ है, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। देखो मैंने एक वर्ड से आपको एक लॉ याद करा दिया। देन इसके बाद दोस्तों अब आपको एक चीज तो पता होगा कि अगर दोनों सेम है और बीच में और है और हमारे लाइफ के लिए अच्छा होता है तो इसका आंसर क्या आएगा, ट्रू। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एंड क्यू, और ये ऐसी है पी निगेशन क्यू। देखो यहाँ पे मैं ब्रैकेट भी ले ले रहा हूँ, तो मैंने यहाँ पे एट ए टाइम दो लॉ अप्लाई किया। एक तो मैंने ट्रू लिखा, इसका ट्रू लिखा मतलब ये कौन सा लॉ है, कॉम्प्लीमेंट लॉ, कॉम्प्लीमेंट लॉ, और साथ में दोस्तों एसोसिएटिव लॉ अप्लाई किया, मैंने ब्रैकेट लिया, मैंने बोला ब्रैकेट जब हम लेते हैं तो एसोसिएटिव लॉ लिखो। देन इसके बाद दोस्तों आपको पता है कि कभी भी मैं अगर ट्रू फॉल्स लिख रहा हूँ तो हमेशा मेरा ट्रू पीछे आता है, तो मैं ये दोनों का पोजीशन चेंज कर सकता हूँ by the rule of commutative law. तो देखो अब मैं यहाँ पे क्यू पहले लिख दे रहा हूँ, टी को मैं पीछे लिख दे रहा हूँ, और यहाँ पे ये ऐसी ही है, ये वाले पार्ट को कुछ नहीं करूँगा। और यहाँ पे कौन सा लॉ मैंने अप्लाई किया, कॉम्यूटेटिव लॉ।
ये जो मैं प्रूफ बता रहा हूँ इसमें मैं खुद की तारीफ नहीं कर रहा हूँ, पर जिस तरह से मैं यहाँ पे प्रूफ पढ़ा रहा हूँ, अगर आपको कोई और प्रूफ पढ़ाएगा तो ये सेम क्वेश्चन देख लेना, पढ़ाने का तरीका कितना चेंज होगा। इतना आपको बर्डन में डाल दिया जाएगा कि भाई आप टेंशन में आके ये क्वेश्चन स्किप कर दोगे। और इसके पिछले साल के बोर्ड एग्जाम में प्रूफ के दो क्वेश्चन उन्होंने पूछा और बाकी कोई क्वेश्चन ही नहीं पूछा। कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है, तो इसलिए प्रूफ करके जाना बहुत जरूरी है। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे जब भी ये ट्रू फॉल्स आता है तो आपको कौन सा लॉ अप्लाई करना है दोस्तों, आइडेंटिटी लॉ। अब अगर एंड है ट्रू है तो आंसर हम फर्स्ट वाला लिखते हैं, हो गया। अगर वही अगर कोई बहुत सारा वो वाला याद करके आएगा रट के तो कुछ नहीं काम होगा, तो इसलिए ऐसे याद करो एंड है ट्रू है आंसर फर्स्ट वाला, और जो है उसको वैसे ही लिख दे रहा हूँ पी। अब यहाँ पे मैंने कौन सा लॉ अप्लाई किया, आइडेंटिटी लॉ। अब आइडेंटिटी लॉ अप्लाई होने के बाद भी मेरा आंसर नहीं मिला। अब मुझे समझ में आ रहा है कि भाई यहाँ पे तो कोई ये दोनों सेम भी नहीं है, नहीं तो कॉम्प्लीमेंट लॉ अप्लाई कर देता। अब इससे ये पता चला कि यहाँ पे मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है, मतलब मुझे ये वैल्यूज को अंदर मल्टीप्लाई करना है। मैंने बोला कॉमन लेना, मल्टीप्लाई करना, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। अब देखो यहाँ पे मैं मल्टीप्लाई करूंगा, ये देखो ये अंदर पी से मल्टीप्लाई हुआ, देन ये वाला देखो बीच का एंड लिखा, फिर से ये जो क्यू है फिर से किससे मल्टीप्लाई होगा, ये वाला देखो एक बार ये इससे मल्टीप्लाई हुआ और एक बार इससे, देखो एक बार इससे मल्टी, देखो ये, ये दोनों लिखा इसके साथ, फिर ये बीच का सिंबल, फिर ये दोनों लिखा इसके साथ। और अब भी जब भी मैं अगर मल्टीप्लाई करता हूँ या कॉमन लेता हूँ उसको बोलता हूँ मैं डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। अब फाइनली दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखो ये देखो दोनों सेम मिल गए, तो ये वाला तो ऐसे ही रख दो, क्यू ये ऐसे ही रखो। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसका आंसर क्या आएगा दोस्तों, ट्रू। ट्रू क्यों, क्योंकि बीच में और है और दोनों सेम है और हमारे लाइफ के लिए अच्छा होता है कॉम्प्लीमेंट लॉ। सर आपने तो कॉम्प्लीमेंट लॉ बहुत मजे तरीके से याद करा दिया। देन इसके बाद यहाँ पे अब देखो अगर ये ट्रू है, अगर ये ट्रू है, ये एंड है और ये अगर ट्रू है तो हमारा आंसर फर्स्ट वाला आता है। अब यहाँ पे अगर कितने लोगों ने पीछे वाला लॉ याद रखा होगा, रटा होगा, तो उसको बहुत कंफ्यूजन होने वाला है। और जो मेरे रूल से पढ़ रहा होगा एंड है ट्रू है तो आंसर फर्स्ट वाला, फर्स्ट वाला आंसर जो भी है वो आप लिख दो। अब आपने इसे लिखा पर अपने प्रूफ में, हाँ तो यहाँ पे जब हम फर्स्ट वाला लिख रहे हैं तो आइडेंटिटी लॉ। अब यहाँ पे जो मैंने लिखा मेरा प्रूफ यहाँ पे उल्टा है, तो अपन उल्टा कर सकते हैं इसको। देखो पी पहले लिख दो, पोजीशन चेंज कर दो, क्यू कर दो, कौन सा लॉ आएगा, कॉम्यूटेटिव लॉ। यहाँ कॉम्यूटेटिव पूरा लिख रहा हूँ, नहीं तो बहुत लोगों को कॉम्प्लीमेंट लॉ लगेगा। हो गया, पूरा का पूरा आंसर आ गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखो ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन देख के भी बहुत सारे लोग बेहोश हो जाते हैं। ये क्वेश्चन भी अपन सॉल्व कर देते हैं। देखो यहाँ पे एल एच एस लिख रहा हूँ, L H S negation P Q.
P Q. अब देखो यहाँ पे P और negation Q, P and negation Q हमने सब सिस्टमेटिक लिखा। अब यहाँ पे निगेशन है और यहाँ पे आपको निगेशन का रूल अगर पता होगा, निगेशन का रूल क्या था याद है आपको, ऐसा था और ये ऐसा है और ये ऐसा है, तो इसका आंसर डायरेक्ट क्या आता है दोस्तों, P and negation Q। तो यहाँ पे अगर रूल वाइज मैं सोचूं तो ये मेरा पूरा का पूरा P है, ये मेरा पूरा का पूरा Q है, तो उसके अकॉर्डिंग अगर मैं आंसर लिखूं तो पहले मैं क्या लिखूंगा, P। तो देखो मैं यहाँ पे P लिख रहा हूँ, ये मैंने P लिखा। P के बाद मैं क्या लिखूंगा दोस्तों, एंड लिखूंगा, एंड लिखा, then negation लिखूंगा और फिर ये मेरा पूरा का पूरा Q है तो ये मैं लिखूंगा, ये मैंने लिख दिया। अब ये लिखने के बाद रूल ऑफ निगेशन आप लिखना है तो लिख दो। अब इसके बाद क्या करना है दोस्तों, इसमें से तो कुछ नहीं है, पहले इसमें निगेशन अंदर मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ, ये देखो ये ऐसे ही रहेगा। और यहाँ पे अगर मैं निगेशन अंदर मल्टीप्लाई करूँ तो देखो निगेशन अंदर मल्टीप्लाई होगा तो निगेशन पी हो जाएगा, ये एंड का और हो जाएगा, निगेशन निगेशन कैंसिल होकर यहाँ पे क्यू आ जाएगा। और I think अपना प्रूफ आ गया, एक ही स्टेप में अपना प्रूफ आ गया। और यहाँ पे जब भी निगेशन अंदर एंड और में मल्टीप्लाई होता है तो डिमॉर्गन्स लॉ आता है, याद रखना डीएल मतलब डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ नहीं, डिमॉर्गन्स लॉ। अब देखो अपना आंसर आ गया, ये देखो ये पूरा का पूरा सेम है, ये पूरा का पूरा सेम है ये, और which is equal to R H S. देखो तीन क्वेश्चन मजेदार तरीके से हमने तुरंत सॉल्व कर लिया, तीनों अपने पास टोटल चार प्रूफ थे और बोर्ड एग्जाम इसमें से ही पूछता है। और ये जो पहला प्रूफ है अब इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, पहले मैं यहाँ पे एल एच एस लिख रहा हूँ बाय कंडीशनल, ठीक है। अब इसी का मतलब मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था, ये देखो ध्यान से अगर आप मेरे लेक्चर को सुन रहे हो ना, स्टार्टिंग में क्यों बताया था आपको पता होगा। देखो इसी का मतलब अगर ये निगेशन फॉर्म में नहीं है तो इसी का मतलब ये होता है, बीच में याद रखना यहाँ पे एंड है, ये निगेशन फॉर्म में तो यहाँ पे और है। तो देखो मैं अब यहाँ पे चेंज कर रहा हूँ, आ गया यार, हाँ अब देखो यहाँ पे मैं चेंज कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं लिखते टाइम कैसे लिखूंगा, ये एंड और ये देखिए ये आपको पता है, इसे मैं क्या लिखूंगा, पी इम्प्लाइज क्यू, और यहाँ पे भी इम्प्लाइज होगा क्यू इम्प्लाइज पी। और आपको दोस्तों पी इम्प्लाइज क्यू अभी आपने if then को विदाउट यूजिंग if then में जब कन्वर्जन किया उसी टाइम आपको इसका वैल्यू पता है, क्योंकि यहाँ निगेशन नहीं है तो इसका डायरेक्ट वैल्यू क्या है, निगेशन पी और क्यू। सेम अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो निगेशन और, और यहाँ पे पहला वाला क्या है, क्यू है, तो पहला क्यू आ जाएगा और फिर ये वाला आएगा तो यहाँ पी आएगा, हो गया।
अब यहाँ पे जो मैंने चीजें लिखी है यहाँ पे, हाँ यहाँ पे आप लिख सकते हो बाय कंडीशनल लॉ, यहाँ पे लिख सकते हो कंडीशनल लॉ। अब यहाँ पे अगर मैं सोचूं कि कुछ कॉमन आ जाए कि फाइनली मुझे इतना बड़ा प्रूफ करना है, कुछ कॉमन लेने की कोशिश करूँ, तो भाई यहाँ से निगेशन पी है, यहाँ निगेशन क्यू है, यहाँ और क्यू है, यहाँ पे और पी है, तो भाई नहीं आएगा। ऐसे टाइम पे अगर कभी भी सिचुएशन में फंसते हो तो आपको क्या करना है, ये पूरे टर्म को पूरे टर्म से मल्टीप्लाई करना है। जैसे देखो यहाँ पे ये निगेशन पी है ना, देखो निगेशन पी है, इसको मैं पूरे से मल्टीप्लाई करूंगा, ये पूरे से मैं क्या करूंगा, निगेशन पी को क्या करूंगा दोस्तों, मल्टीप्लाई करूंगा। अगर मैं निगेशन पी को पूरे से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, ये निगेशन पी है, ये पूरे से अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा, देखो यहाँ पे negation P and negation Q और पी, ये मैं पूरे से मल्टीप्लाई किया। Then यहाँ पे अब देखो ये बीच का और, और फिर अब देखो क्यू मैं लिख रहा हूँ और क्यू को ही पूरे से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, तो निगेशन निगेशन क्यू और पी। चाहिए तो आप यहाँ पे एसोसिएटिव लॉ लिख दो क्योंकि ब्रैकेट लिया। तो जस्ट मैंने यहाँ पे मल्टीप्लाई किया, मल्टीप्लाई करने को ही मैं क्या बोलूँगा, आप यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ बोल सकते हो। अब देखो मल्टीप्लाई अब आपने कर दिया तो अभी से ही एक्सपांड करोगे तो एक्सपांड करते टाइम क्या होगा दोस्तों, ये देखो ये निगेशन पी है, ये एंड है। अब ये एक बार क्यू के साथ लिखोगे, क्यू के साथ आपने लिखा, then इसके बाद फिर से यही वाला पार्ट, ये देखो ये बीच में है, इसको ऐसे लिखो, फिर से यही वाला निगेशन पी एंड पी के साथ आप लिखोगे। Then अगर आप देखोगे ये और है, थोड़ा सा ये वाला प्रूफ डिफिकल्ट है, यहाँ पे देखो क्यू है एंड है, क्यू के साथ आपने लिखा, then ये देखो यहाँ पे ये क्यू है एंड है, पी के साथ आपने लिखा। अब ये आपने ये स्टेप पूरा का पूरा लिख दिया, जस्ट अंदर मल्टीप्लाई किया। अब मल्टीप्लाई करने को ही मैं डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ बोलूंगा। यहाँ वाला डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ मत लिखना क्योंकि ये हमने वैसा वाला डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ की तरह मल्टीप्लाई नहीं किया, यहाँ पे किया है। अब दोस्तों यहाँ पे ये होने के बाद आप अगर चेक करोगे तो इसमें से कोई कॉम्प्लीमेंट लॉ दिखाई दे रहा है कहीं पे, तो अगर आप देखोगे तो ये वाला पार्ट ऐसे ही रख दो, यहाँ वाला पार्ट अगर आप देखोगे, अगर मैं दोनों का पोजीशन चेंज करूंगा तो यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट लॉ लग सकता है। जैसे मैं देखो ये पी यहाँ रख रहा हूँ, पोजीशन चेंज कर रहा हूँ, ये ऐसा है और इसको पीछे भेज रहा हूँ। अब देखो कॉम्प्लीमेंट लॉ दिख रहा है, तो मैंने यहाँ पे पोजीशन चेंज करके कॉम्प्लीमेंट लॉ पे ला दिया है। Then अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे भाई डायरेक्ट कॉम्प्लीमेंट लॉ लग रहा है और एंड है, इसलिए इसका आंसर क्या आएगा दोस्तों, फॉल्स। और यहाँ पे जो भी है दोस्तों इसको सेम टू सेम आप लिख दो। और यहाँ पे हमने कॉम्प्लीमेंट लॉ लगाया और दोस्तों क्या किया, कॉम्यूटेटिव लॉ लगाया। कॉम्यूटेटिव याद रखना, पूरे फुल फॉर्म में लिखना कॉम्यूटेटिव लॉ, क्योंकि मैंने पोजीशन चेंज किया। अब आराम से जाते हैं, देखते हैं अपना आंसर आता है कि नहीं आता है। कभी कभार हो सकता है कि आंसर ना आया तो फिर से कट करके दूसरे मेथड से चेक करो, कुछ कॉमन वॉमन लेके देखो। अब यहाँ पे अगर मैं देखूं तो यहाँ पे देखो ये negation P and negation Q, ये पूरे में देखो एंड है, एंड है तो डायरेक्ट यहाँ पे आंसर क्या आएगा दोस्तों, फॉल्स आएगा। आपको पता है एंड लाइफ के लिए अच्छा नहीं होता। देन यहाँ पे अब देखो मैं ये दोनों का पोजीशन चेंज कर रहा हूँ क्योंकि और एफ और ये सब हमेशा पीछे होता है, तो ये वाला पार्ट आगे आ जाएगा। तो ये देखो ये ऐसे आगे हो गया और ये वाला पार्ट एफ पीछे लिख दिया। तो ये पोजीशन अगर मैं चेंज करता हूँ तो कौन सा लॉ हो जाता है, कॉम्यूटेटिव लॉ। और मैंने ऑलरेडी यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट लॉ भी अप्लाई किया, कॉम्प्लीमेंट लॉ, सी एल मतलब कॉम्प्लीमेंट लॉ याद रखना। देन यहाँ पे आपको अगर पता है, अब आइडेंटिटी लॉ अगर आपको पता होगा तो यहाँ पे और है एफ है, और है एफ है, then answer is first one. तो मतलब हमारा आंसर क्या आएगा, negation P and negation Q. ये हो गया, ये देखो ये और है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे यहाँ पे भी फिर से हमारा आइडेंटिटी लॉ अप्लाई होगा, यहाँ पे एफ है और और है तो आंसर फर्स्ट वाला, तो ये देखो मैंने फर्स्ट वाला आंसर भी लिख दिया। और यहाँ पे कौन सा लॉ आएगा, आइडेंटिटी लॉ। अब चेक करते हैं कि हमारे प्रूफ में क्या चाहिए भाई लोग को। भाई लोग को हमारे प्रूफ में चाहिए ये वाला पार्ट पहले चाहिए, देन ये वाला पार्ट पीछे चाहिए। मतलब अपना प्रूफ आ चुका है दोस्तों, अपना प्रूफ आ चुका है, बस हमें क्या करना है, इंटरचेंज करना है। इसको पहले ले लो क्यू एंड पी, और ये वाला पार्ट पीछे ले लो negation P and negation Q. यहाँ मैंने कौन सा लॉ अप्लाई किया, कॉम्यूटेटिव लॉ। अब कॉम्यूटेटिव लॉ एक स्टेप पे और अप्लाई कर दो, देखो ये दोनों मैच हो गए पूरा का पूरा, और ये बीच का भी सिंबल मैच हो गया, और यहाँ पे फिर से पोजीशन चेंज करना, तो आप पोजीशन फिर से चेंज कर दो, हो गया। तो इस तरह से ये पूरा का पूरा एक्सरसाइज आपका कंप्लीट हो गया और बहुत अच्छे तरीके से ए टू जेड क्वेश्चन मैंने सॉल्व करा है। ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं कि मैंने स्किप किया है, और बहुत अच्छे तरीके से लॉ वाला एक्सरसाइज मैंने कंप्लीट करा दिया और बहुत अच्छे तरीके से आपके दिमाग में बैठ गया होगा। दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर करो, जिससे मुझे भी हेल्प मिलेगा, एक मोटिवेशन मिलेगा और आपके लिए भी मैं बहुत अच्छे वीडियोस बनाऊंगा। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद दोस्तों।